स्वागत है दोस्तो, आज हम आपनों के लिए डॉक्टर संगीता ज्या की कहानी लेकर आए हैं, इस कहानी का सीरसक है कंगन, तो चलिए कहानी सुरू करते हैं बचपन से वो कंगन मा के कलाईयों में देखे थे, रात को मैं और जीजी मा को ईसा मसी की तरह क्रूसिफाई करके सोते थे मेरा सिर मा के दाइने हाथ पर और जीजी बाय हाथ पर सर रखती थी हम अपने उंगलियां मा के कंगन में उल्जा कर रखते ताकि मा हमें छोड़ कर जाना सके मा तो हमें छोड़ कर नहीं गई लेकिन पापा मा को छोड़ कर चले गई मा ने कभी खुलकर पापा के बारे में बात नहीं की ना ही मुझे और जीजी को जिम्मेदार ठहराया मा चुपचाप हम दौनों को लेकर नाना के यहां चली गई मा के अंदर एक कार खाना था सभी कामों में निपोड फिर चाहे वो घर की सफाई या सलाई बुनाई या कटिंग कोकिंग बस फिर क्या था मामा को भईया बोलते बोलते हम बड़े हो गए मा का खुन भी मा जैसा ही था ना नाना नाने या मामा ने मा से कभी यह पूचा की क्यों अपना घर छोड़कर आई मा अपने पती के घर से कुछ लेकर आई थी तो वो थे दो कंगन कुछ बदला हमारी जिंदगी में जब मामा की साधी हुई और मामी आई और उन्हें हम महमान लगने लगे मा फिर वो घर छोड मुझे और जीजी को ले उसी सहर में एक किराय की मकान में आ गई मा सुवाय से लेकर रात तक अंगनत काम करती जैसे बच्चों की ट्यूसन पड़ोसियों की कपड़ों की शिलाई घर पर ही मठ्री लड़ू बनाना लाग तफली पे आई लेकिन वो कंगन पल भर के लिए उनके हाथ से नहीं उतरे मा का बोज हलका करने के लिए जीजी ने अपनी ही सहकर्मी से मंदर में शादी कर ली जब वो पती को ले मा से मिलने आई तो मा ने बरसों से जमा किये रुपियों में से 30 हजार जीजी के हाथ में रखे लेकिन वो कंगन नहीं उतारे मैं मा की मेहनत और कुछ अपनी लगन से इंजिनियर बन गया नौकरी भी लगी और छोकरी भी मिली लेकिन उसे भी मा में ही खोट नजर आया मुझसे कहती इतनी ही अच्छी थी तुम्हारी मा तो पती से क्यों नहीं नवा पाई मा की चुपी और ये बेर्थकर सौबिमान कई बार मुझे कचोटता मेरी बीबी की नजर हर समाए उन कंगनों पर ही रहती नौकरी तो मेरी ठीक ठाक थी लेकिन मा को सुक पहुँचाने का अर्मान दिल में ही रह गया हर माईनी की पहली तारीक बीबी ही पूरी तनखों पर जप्टा मार ले थी मेरे पैसों से सास और साली के कपड़े आ जाते पर सादी के बाद मैं मा के लिए कुछ भी नहीं कर पाया मा पहले भी पूरा कार खाना थी और अब भी लेकिन पुराने मशीनों में जंग भी लगता है इतो साद हम भूल गए थे अभी भी जीजी के सारे तीच तोहर मा अपनी छोटी सी कमाई से ही करती थी मेरी बीबी को हर समय भाय रहता की वो कंगन ना कभी जीजी की जरूरतों की बली चड़ जाएं पर एशा हुआ नहीं अचानक पुरी दुनिया में कोरोना नाम का भूचाल आ गया और बावतों का बहुत कुछ तैस नैस हो गया मा के पास ट्यूसन के बच्चे आने बंद हो गए लोगों ने मठरी लड़ू लेने बंद कर दिये मेरी तनख्वाय रोग गई बीबी ने हाहा कार मचाना सुरू कर दिया मा को मुझ पर दया आई और उन्होंने बरसों के सायजे हुए जड़ाओ कंगन मुझे उतार कर दिये और कहा जब बेटा इन्हें गिर्वी रख घर की जरूरतें पूरी कर बेचना नहीं बाद में काम कर मैं ही छुड़ा लूँगी मैं साहू का ढूंड़ता इससे पहले बीबी ही ठीक पुरानी पिचर के कंधया लाल की तरह लाला बन गई उसने कंगनों पर जप्टा मार कर मुझे कहा मेरे पास मेरी मा के दिये कुछ रुपाए हैं जब चाहिए ले लेना पता नहीं मा ने अपनी चुपी मुझे बराशित में दी थी मैं कायर कुछ बोल ही नहीं पाया मा एक मदू मक्खी की तरह दिन रात काम में लगी रही साथ ही आसा भी थी कि कंगन छुडा लेगी कंगन हाथ से उतरने के बाद मा की सहत गिर गई थी और खाना पीना भी ना के बराबर हो चला था मुझे भी मा के हाथ में कंगन की गर मौजूदगी पागल कर रही थी इसी बीच राकी का तोहर आया और लाला बनी बीबी भूल गई की घर में मा मौजूद है अपनी भावियों पर रौप जारने के लिए उसने वो कंगन हाथ में पहन लिए जो मा की नजरों से बच नहीं पाए मा ने हिकारत भरी नजरों से अपने जिंदगी भर की विश्वाश यानि मेरी और देखा और उस रात मा जो सोई सुवाय उठी ही नहीं मा को गुजरे महिने भर से जादा हो गया है लेकिन मा की वो नजरें रात दिन मेरा पीछा करती हैं कास मैंने वो कंगन मा की कलाईयों में ही रहने दिये होते